हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel Total Learning पर। तो दोस्तों आज हम लोग फिर से केमिस्ट्री का ना, आज नया टॉपिक, नया सब्जेक्ट केमिस्ट्री के यानी कि रसायन विज्ञान का previous year questions को करने वाले, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा गया है, है ना। bihar polytechnic के एग्जाम में ये सब प्रश्न पूछे गए हैं, तो बढ़िया से तैयारी करिएगा दोस्तों। previous year question को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि यदि आप लोग previous year questions को करते हैं तो आपको बहुत कुछ फायदा होता है। पहला फायदा मैं बताता हूं कि आपको लेवल पता लगता है कि आपके एग्जाम में किस लेवल का क्वेश्चन सेट होता है। दूसरा, आपको सिलेबस एनालिसिस होता है कि किस चैप्टर से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, है ना। और तीसरा दोस्तों, तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपको पता लगेगा कि कैसा लेवल सेट होता है। लेवल कहने का मतलब कितना परसेंट आसान होता है, कितना परसेंट टफ होता है और कितना परसेंट वेरी टफ होता है, है ना। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं केमिस्ट्री के क्वेश्चंस के साथ। और दोस्तों आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं, पहली बार हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन कॉल करिए, क्योंकि दोस्तों इसी तरीके से आपको bihar polytechnic के लिए मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करवाता रहूँगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन ये देखिए, ये आता है दोस्तों बीस परसेंट वाले में से, ये बीस परसेंट वाले में से, वेरी वेरी टफ वाला, वेरी वेरी टफ वाला में से ये क्वेश्चन हम कर सकते हैं। आगे आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे प्रश्न जैसे लेवल थोड़ा सा लो भी है और आप, आप लोग को आसानी से ये सब चीज़ें याद भी होगी और बहुत सारे बच्चों को पहले से याद होगी। तो यहाँ पे देखिए कहता है दोस्तों अभिक्रिया C H two C H two जब कैटलिस्ट क्या है दोस्तों यहाँ पे एच ओ सी एल की उपस्थिति में क्या प्रोडक्ट बनता है, एम प्रोडक्ट बनता है, और पूछ रहा है कि एम क्या है, और फिर जब एम को आर के साथ आर की उपस्थिति में ये क्या दूसरा प्रोडक्ट बनता है, C H two O H product बनता है दोस्तों, तो आर क्या होगा, एम क्या होगा और आर क्या होगा, ये चीज़ें हैं, है ना। तो इसका आंसर अगर आप लोग इस ऑप्शन के आधार पे अगर चलते हैं दोस्तों, अगर मान लो किसी बच्चे को नहीं आता है तो ऑप्शन के आधार पे चलते हैं तो आसानी से बन जाएगा, ठीक है। Chemistry is the very easy language कह सकते हैं ना, केमिस्ट्री बहुत ही आसान भाषा है। देखिए कैसे, देखिए इसको यूज करने के लिए सबसे पहले आपको ये, ये प्रोडक्ट को मिलाना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर से, यहाँ पर से हम क्या करते हैं दोस्तों, कैल्शियम को दे, ये, क्लोरीन को दे देते हैं एगो, और एगो को ओ एच दे देते हैं। तो यहाँ पर से हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर से बॉन्ड को तोड़ देंगे। यहाँ पर डबल बॉन्ड है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड करेंगे। तो यहाँ पर से देखो सी एच टू दे दो, सी एल डैश, एगो सिंगल बॉन्ड हो गया, सी एच टू दे दो। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, ओ एच देते हैं, है ना, ओ एच देते हैं, ये हो गया। ये तो एम की वैल्यू हमारी ये आ गई। अब हम देखते हैं कि एम की वैल्यू यानी कि ऑप्शन में एम की वैल्यू ये वाला है कि नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए में तो इधर नहीं है भाई साहब, चलिए डाउट है अभी भी। ऑप्शन नंबर बी में, बी में देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा मैच कर रहा है, लेकिन क्लोरीन नहीं है इसमें, क्लोरीन तो ये भी नहीं होगा, नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे क्लोरीन कैटलिस्ट में है हमारे पास, तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी देखिए सर एकदम मैच कर गया, मेरे को तो लगता तो है कि मैच कर दिया, क्लोरीन भी है, ओ एच भी है, सिंगल बॉन्ड भी है, सिंगल बॉन्ड भी हमारे पास है, चलो मैच तो कर गया है। अब हमारा बचा क्या भाई, आर बचा, आर बचा तो आर को कंफर्म करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ऑप्शन में पहले देख लेते हैं कि ऑप्शन में सेम चीज है कि नहीं है। तो देख सकते हो ऑप्शन नंबर डी में ओ एच नहीं है, तो यहाँ पे डायरेक्टली ऑप्शन नंबर कंफर्म तो हम लोग सी हो गए, कंफर्म है हंड्रेड परसेंट कि ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि जलीय जो एन एच होगा दोस्तों वो N A C O three, ये किसका है दोस्तों? आर की वैल्यू, ये किसकी वैल्यू है? आर की वैल्यू है, ठीक है, आर की वैल्यू याद रखिएगा। चलिए चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न ये भी क्वेश्चन उसी में से आता है, बीस परसेंट में से। चलिए कहता है दोस्तों यौगिक C S three C C S three C H C S three गर्म क्षारीय के एम एन फोर विलयन के साथ क्रिया कर देता है, क्रिया कर देता है तो क्या बनता है? बनता क्या है? जब ये जो रिएक्शन करेगा दोस्तों के एम एन फोर के साथ तो क्या बनेगा, पहले बताना है आप सभी को। तो चलिए मैं डायरेक्ट इसका आंसर बता देता हूं बच्चे। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या बनेगा? कीटोन और कार्बोक्सिलिक अम्ल का मिक्सचर बनेगा। देख लो C S three C O C S three बनेगा और C S three C double O H बनेगा, ये दोनों बनेगा दोस्तों, तो याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अब अब जो प्रश्न आएंगे दोस्तों वो आपको याद करने लायक होंगे और आप सभी को पहले से इसका आंसर भी पता होना चाहिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला कहता है दोस्तों, इस धातु ऑक्साइड का कार्बन के साथ अपचयन नहीं होता, यानी कि ऐसा कौन सा धातु का ऑक्साइड ऑप्शन में उपलब्ध है दोस्तों कि जिसका कार्बन के साथ यदि अपचयन कराते हैं तो वह नहीं होता है, है ना। तो यहाँ पे अगर मैं जिंक के साथ करवाऊं, जिंक के ऑक्साइड के साथ, तो हो जाता है, और अगर एल्यूमिनियम के साथ कराते हैं तो एल्यूमिनियम क्या करता है दोस्तों, एक इलेक्ट्रिक वाला चीज़ है, तो ये नहीं होगा। एल्यूमिनियम का ऑक्साइड कार्बन के साथ नहीं होता है, तो याद रखिएगा A L two O three क्या होता है दोस्तों, कार्बन के साथ अपचयन नहीं होता है। अब ये अपचयन होता किसके साथ है, तो याद रखिएगा केवल और केवल दोस्तों विद्युत अपघटनी विधि द्वारा अपचयन किया जाता है। किसके द्वारा होता है, तो विद्युत अपघटनी विधि द्वारा अपचयन होता है। कौन, A L two O three, याद रखिएगा। और बाकी ये जो तीनों दिखे हुए हैं ना, ये कार्बन के साथ अपचयित हो जाते हैं, इसको याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। कार्बन के साथ कौन कौन अपचयित हो जाते हैं, Z N O, P B O और F E two O three. अगला प्रश्न देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टी फोर कहता है, अगला कहता है कौन से निम्न युग के पदार्थ यानी कि एच टू ओ से अभिक्रिया कर समान गैस देता है। यानी कि यहाँ पे दो प्रोडक्ट सभी ऑप्शन में दिख रहे होंगे। देखिए option number A B A B A O two, option number B A K K O two, option number C A N A N A two O two, option number D A C A और सी ए एच टू। दो दो प्रोडक्ट दिख रहे हैं। अब दोनों को बारी बारी से क्या करता है दोस्तों, एच टू ओ के साथ अभिक्रिया कराते हैं, ठीक है। तो दोनों में क्या होना चाहिए, समान गैस निकलना चाहिए, निकलेगा समान, जैसे कि हाँ क्वांटिटी अलग मतलब किसी में ज़्यादा निकलेगा किसी में कम निकलेगा, वो अलग मैटर है, लेकिन गैस जो निकलना चाहिए, अगर किसी में एच टू निकल रहा है तो एच टू ए निकले, अगर ऑक्सीजन निकल रहा है यानी कि ओ टू निकल रहा है तो ओ टू ए निकलना चाहिए दोनों प्रोडक्ट में जब भी रिएक्शन हो तो। तो यहाँ पे इसका आंसर याद रखिएगा दोस्तों, जब हम लोग कैल्शियम को, है ना, यानी कि ऑप्शन नंबर डी को एच टू ओ के साथ अभिक्रिया कराएंगे तो किसी भी कारण में क्या निकलेगा, हमेशा एच टू निकलेगा, यानी कि हाइड्रोजन गैस ही निकलेगा, इसको याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर यहाँ 35 कहता है दोस्तों, कौन सी धातु शीतल तनु यानी कि एच एन ओ थ्री के साथ क्रिया का ज, ए, क्रिया का एच टू उत्पन्न करती है, यानी कि कौन सी धातु के साथ अगर हम एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन करते हैं तो एच टू उत्पन्न करेगा, यानी कि हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करेगा। हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करना चाहिए दोस्तों, जल्दी से बताइए। Option number A copper, option number B aluminium, option C ferrous, option number D है मैग्नीशियम। हाँ जी, तो इसका आंसर आप सब लोग याद रखिए, एच एन ओ थ्री के साथ जब हम लोग मैग्नीशियम को करते हैं ना, ठंडा वाला मैग्नीशियम, ठीक है, ठंडा वाला, गर्म वाला नहीं, ठंडा वाला मैग्नीशियम को जब हम एच एन ओ थ्री के साथ करते हैं रिएक्शन, तो वहाँ पर क्या हम लोग को निकलता है दोस्तों, एच टू निकलता है, यानी कि हाइड्रोजन गैस मुक्त होता है। इसको याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छत्तीस कहता है दोस्तों, ओटी के, सॉरी ओ टू है ना, ओ टू यानी कि ऑक्सीजन, इसके साथ प्रत्यक्ष रूप से अभिक्रिया नहीं करती है। ओ टू जो है किसके साथ दोस्तों प्रत्यक्ष रूप से अभिक्रिया नहीं करती है? ऑप्शन नंबर ए है सल्फर के साथ, ऑप्शन नंबर बी है क्लोरीन के साथ, ऑप्शन नंबर सी है सोडियम के साथ और ऑप्शन नंबर डी है फास्फोरस के साथ। किसके साथ नहीं करती है प्रत्यक्ष रूप से अभिक्रिया? ठीक है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा दोस्तों क्लोरीन के साथ दोस्तों यह प्रत्यक्ष रूप से अभिक्रिया नहीं करती। आप लोग क्लोरीन के साथ ऑक्सीजन को ऐड देखे हैं? कभी नहीं देखे होंगे, है ना, लेकिन सो ये ए, सल्फर के साथ देखे होंगे, S O four, S O two, है ना, इसके सोडियम के साथ भी देखे होंगे, N O H, N A O two, है ना, ये हो जाता है। फास्फोरस के साथ भी हो जाएगा P O, P four O ten, है ना। तो लेकिन क्लोरीन के साथ आप लोगों ने कभी भी दिखा है ये ओ टू ये ऐसे करके नहीं देखा होगा, क्योंकि इसके साथ तो होता ही नहीं है, अभिक्रिया करता ही नहीं है प्रत्यक्ष रूप से, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। देखिए ये सब क्वेश्चन याद करने लायक है, आपको याद भी होगा पहले से अगर आप लोगों ने अच्छे से केमिस्ट्री पढ़े होंगे तब। क्वेश्चन नंबर सैंतीस कहता है दोस्तों, किस एक में चार एकांकी युग्म इलेक्ट्रॉन होते हैं? किस एक में दोस्तों चार एकांकी युग्म इलेक्ट्रॉन होते हैं? ऑप्शन नंबर ए है हीलियम में, ऑप्शन नंबर बी ऑक्सीजन में, ऑप्शन नंबर सी है क्लोरीन में और ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों आयोडीन में। किसमें होते हैं दोस्तों जल्दी से बताइएगा। हाँ जी, इसका आंसर, इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा चार युग्म इलेक्ट्रॉन, है ना, चार युग्म इलेक्ट्रॉन किसमें होता है तो आप सभी को पता होना चाहिए, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी क्लोरीन में। कितना होता है क्लोरीन में। देखिए अब इसमें हीलियम में कितना होता है तो हीलियम में दो गो होता है। हीलियम में क्या गो होता है दोस्त? हीलियम में दो गो होता है। और ऑक्सीजन में कितना होता है तो ऑक्सीजन में छः गो होता है। क्या गो होता है? छः गो होता है। ठीक है, एकांकी युग्म में क्या गो होगा? युग्म की अगर बात करें युग्म इलेक्ट्रॉन की तो एक गो होगा इसमें, ठीक है। इसमें क्या होगा? एक होगा, क्लोरीन में चार गो होगा, ऑक्सीजन में तीन गो होगा, ऑक्सीजन में तीन गो, आयोडीन में होता, आयोडीन में क्या होगा? एक दो तीन गो होगा, ठीक है, याद रखिएगा तीन गो इसमें भी होगा, ठीक है। तो भाई साहब चार गो के बात करें तो चार गो तो क्लोरीन में होगा, तो याद रखिएगा हीलियम में एक, क्लोरीन में चार, ऑक्सीजन में तीन और आयोडीन में भी तीन, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन न्यूमेरिकल टाइप से है और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में पूछता ही पूछता है। कहता है ओ एच माइनस की मोलर सांद्रता क्या होगी। मोलर सांद्रता पूछ रहा है दोस्तों, जबकि आपका पी एच मान दिया हुआ है चौदह और ये किलो वाला चीज़ दिया हुआ है, के डब्ल्यू का मान दिया हुआ एक गुने दस के पावर माइनस चौदह। बहुत ही सरल सा आंसर है इसका, न्यूमेरिकल टाइप है। ऑप्शन नंबर ए सात, ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर सी दस के पावर माइनस चौदह, ऑप्शन नंबर डी है दो। तो देखिए इसका आंसर किस तरीके से बनाना है, इसका आंसर तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एक होगा। बट होगा कैसे, तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको जो फॉर्मूला होता है दोस्तों P H plus P O H, ठीक है, ये कुछ इस तरीके से लिखाया जाता है। पी ओ एच का स्मॉल पी होती है, स्मॉल पी होती है, ठीक है, और बराबर लिखते हैं, बराबर लिखते हैं क्या, फोर्टीन, बराबर क्या लिखते हैं दोस्तों, फोर्टीन। अब हमारा पीएच का मान कितना दिया है दोस्तों, चौदह दिया हुआ है। अब हमको क्या ज्ञात करना है मालूम है, हमको क्या ज्ञात करना है, हमको इसका वैल्यू ज्ञात करनी है। इसकी वैल्यू ज्ञात करने के बाद आपको कौन सा फॉर्मूला होगा, तो ये चौदह में से इसका मान भी चौदह है, तो चौदह में से चौदह ऊपर भेजेंगे तो माइनस में चला जाएगा, तो चौदह में से चौदह गया क्या हो जाएगा दोस्तों, चौदह में से चौदह गया एक। तो हमको क्या वैल्यू निकला दोस्त, तो यहाँ पर से आपको पता होगा वैल्यू निकला P O H equals to one निकला, इतना याद रखना है बस, है ना। तो ओ एच का यानी कि पी एच मान हो गया। अब देखिए, अब जो फार्मूला कहता है ओ एच माइनस, इसका अगर आपको मोलर मान चाहिए तो 10 के पावर माइनस पी एच होता है, और अभी हमने निकाला 10 के पावर माइनस पी एच, अभी निकाला कितना होता है, 10 के पावर माइनस एक, है ना, 10 के पावर माइनस एक। अगर मैं इसका मोलर में बात करूं, अगर मैं इसको मोलर में बात करूं तो एक मोलर हो जाएगा, कितना हो जाएगा, एक मोलर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा कितना हो जाएगा, एक मोलर हो जाएगा। समझ में आया, उम्मीद है समझ में आ रहा होगा ना। चलिए तो याद रखिएगा, हम्म करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ये बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उनचालीस कहता है हमारे आमाशय में रस की पीएच लगभग क्या होती है। हमारे आमाशय में जो रस होता है दोस्तों उसका पीएच मान कितना होता है। ऑप्शन नंबर ए आठ दशमलव दो, ऑप्शन नंबर एक दशमलव चार, ऑप्शन नंबर सी पाँच दशमलव तीन, ऑप्शन नंबर डी सात दशमलव चार। तो जो आमाशय में जो अम्लीय रस होता है ना दोस्तों वो अम्ल होता है, और अम्ल का पीएच मान पता है आप सभी को सात से कम होता है, सात से कम होता है। तो सात से कम तो इसमें से कौन सा दिख रहा है, सब तो हाँ, नहीं दो को दिख रहा है, बी और सी देख रहे हैं, सात से कम होता है, ठीक है। लेकिन मैं आप सभी को एक बता दूं, अमाशय रस में जो अम्लीय रस होता है उसका याद रखिएगा दोस्तों एक दशमलव चार से लेकर के तीन दशमलव तीन दशमलव पाँच तक में आंसर हो जाएगा। एक दशमलव चार से लेकर के तीन दशमलव पाँच तक में कोई भी आंसर देकर टिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक दशमलव चार है और यही एक आंसर है, बाकी तो पाँच हो जाएगा, तो पाँच तो होगा नहीं। तो यहाँ पे answer option number B is the correct answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी कहता है है ना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी कहता है दोस्तों, कौन सीएल के साथ, कौन सीएल के साथ एक से अधिक यौगिक का निर्माण कर सकता है? कौन ऐसा है जो सीएल के साथ एक से अधिक प्रकार का यौगिक निर्माण कर सकता है? ऑप्शन नंबर एक कैल्शियम, ऑप्शन नंबर बी है जिंक, ऑप्शन नंबर सी है आ, क्या है पोटेशियम, और ऑप्शन नंबर डी है फेरस एफ है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फेरस, है ना। फेरस जो है दोस्तों वो क्या करेगा, कैलिस क्लोरीन के साथ दोस्तों रिएक्शन करेगा तो एक से अधिक बनाएगा। एक से अधिक कहने का मतलब देखिए कैसे बनाएगा, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी याद करिए। अब ऐसे इसलिए दोस्तों किसका दो गो होता है, पहला दोस्तों इसके ऑक्सीडेशन जो अवस्था होती है प्लस दो होता है और एक प्लस तीन होता है, ठीक है। तो जब प्लस दो के उपस्थिति में क्या बनाएगा, तो ये बनाएगा एफ ई, ये हाँ ये क्या बनाएगा एफ ई, एफ ई और सी एल टू बनाएगा। और जब इसकी उपस्थिति में क्या बनाएगा, F E C L three बनाएगा, ये थ्री की उपस्थिति में, ठीक है। तो ये एक से अधिक बना दिया, ठीक है, एक से अधिक बना दिया, तो याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन कहता है दोस्तों, बढ़ती हुई इलेक्ट्रॉन, है ना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज यानी कि विद्युत ऋणात्मकता का यह सही क्रम है, है ना। विद्युत ऋणात्मकता का कौन सा एगो सही क्रम में है, है ना, बढ़ते क्रम में, यानी कि सबसे पहले कम होना चाहिए, पहले सबसे कम, फिर उससे ज़्यादा, फिर उससे ज़्यादा, फिर उससे ज़्यादा, फिर उससे ज़्यादा, है ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो विद्युत ऋणात्मकता किसमें सबसे ज़्यादा होता है, तो सबसे ज़्यादा सिलिकॉन में होता है दोस्तों, बढ़ती हुई क्रम में ना। सबसे कम किसमें होता है, सिलिकॉन में होता है ना। हाँ जी, कितना होता है सिलिकॉन में, तो सिलिकॉन में कितना होता है दोस्तों, एक दशमलव आठ होता है। पोटेशियम में कितना होता है, दो दशमलव एक होता है। कार्बन में कितना होता है, दो दशमलव पाँच होता है। अगर मैं नाइट्रोजन की बात करूँ तो नाइट्रोजन में कितना होता है, तो तीन दशमलव एक होता है, है ना। तो ये वाला सीरीज बढ़िया है, देख सकते हैं, सबका नंबर आपको याद हो गया, है ना। विद्युत ऋणात्मकता कितनी होती है, तो ये बढ़ते क्रम में option number C is the correct answer हो जाएगा। सबसे ज़्यादा किसका होता है, तो नाइट्रोजन का होता है, है ना। तो ये कुछ बढ़ता क्रम है। अगर आपका ऑप्शन में इस तरीके से दिखे, अगर मान लीजिए जहाँ पे फास्फोरस भी है, पूछे कि सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मकता किसमें होती है ना, इलेक्ट्रो नेगेटिविटीज किसमें होती है, तो अगर फास्फोरस रहे, नाइट्रोजन भी रहे, कार्बन भी रहे, तो आप किसको मारिएगा, डायरेक्ट नाइट्रोजन को मारिएगा, क्योंकि दस सर जीरो दशमलव तीन होता है इसका, यानी कि कह सकते हैं अप्रॉक्स तीन होता है, है ना। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू कहता है निम्न सम इलेक्ट्रॉनी आयनों में किसका आकार सर्वाधिक होता है? निम्न सम इलेक्ट्रॉनी आयनों में किसका आकार सबसे अधिक होता है दोस्तों? ऑप्शन नंबर है ए एन प्लस, है ना, N A plus, option number B है ओ, ओ टू माइनस, है ना, ऑप्शन नंबर बी है एफ, ऑप्शन नंबर डी है एन थ्री माइनस। यानी उस ऊपर वाला जो बता रहा है ना दोस्तों, ये जो प्लस माइनस बता रहा है ना, ये आपका ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन संख्या बता रहा है ना, यानी कि क्या कह सकते हैं ऑक्सीकरण संख्या।
ऑक्सीडेशन नंबर बता रही है। तो इसका आंसर याद रखिएगा दोस्तों, इसका आंसर क्या हो जाएगा? सम इलेक्ट्रॉनिक आयन बता रहा है और आकार सबसे बड़ा होता है तो वो होता है दोस्तों किसका? तो होता है नाइट्रोजन का, है ना? नाइट्रोजन का इस सब बड़ा होता है, सबसे बड़ा होता है, ठीक है? तो याद रखिएगा option number D is the correct answer हो जाएगा, ठीक है? करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है? कितना कितना होता है? तो देखो इसका नाइट्रोजन का कितना हो जाता है, तो नाइट्रोजन का एक सौ इकहत्तर पी एम हो जाता है, इकहत्तर पी एम हो जाता है, ठीक है। ओ टू का कितना होता है, तो ओ टू का एक सौ चालीस पी एम होता है, ठीक है, एक सौ चालीस पी एम होता है। और अगर मैं इसका एफ फ्लोरीन की बात करूँ ना, फ्लोरीन ना होता है एफ से एक सौ छत्तीस पी एम होता है, इसका कितना होता है, एक सौ छत्तीस पी एम होता है। और अगर मैं सोडियम की बात करूँ तो इसका पंचानवे पी एम होता है, कितना पी एम होता है, पंचानवे। तो सबसे बड़ा किसका हो गया, एन का, है ना, एक सौ इकहत्तर पी एम। चलिए आगे बढ़िए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 43 कहता है इसका परिष्करण खपरन से होता है। किसका परिष्करण दोस्तों खपरन से होता है? Option number A L, option number B A G, option number C A P B, option number D N A. Silver का शोधन किसके खरपरन से होता है, खरपरन द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर ए है A L, option number B A G, option number C A P B, option number D N A. तो इसका राइट आंसर आप लोग याद रखिएगा दोस्तों, वो होता है ए जी यानी कि सिल्वर से, है ना, सिल्वर से होता है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि silver is the correct answer हो जाएगा। अगला देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 44 कहता है मुद्दू साबुन, है ना, मुद्दू साबुन किसके लवण है? ऑप्शन नंबर है L I, option number B है के, ऑप्शन नंबर सी है सी ए, ऑप्शन नंबर डी है सोडी एन ए सोडियम, है ना। लिथियम, लिथियम, पोटेशियम और कैल्शियम, सोडियम, किसका आंसर है? जल्दी से जल्दी से। तो इसका आंसर आप लोग याद रखिएगा, मुद्दू साबुन किसका होता है, तो होता है पोटेशियम का, यानी कि के, है ना, K option number B is the correct answer हो जाएगा। ये सब क्वेश्चंस याद रखने वाले। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 देखिए, ये देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 45 कहता है कि कौन सी गैस उच्च दाब, उच्च ताप और एक उत्प्रेरक की उपस्थिति में C H three O H को C H C H three C double O H में बदला जा सकता है। यानी कि दोस्तों कहने का मतलब अल्कोहल को हम लोग किसमें बदल रहे हैं, कार्बोक्लिक, कार्बोक्सिलिक अम्ल में। तो किसके उपस्थिति में, कौन सा ऐसा कैटलिस्ट है, याद होना चाहिए। कार्बो ये आ, किस चीज़ को हम बन रहे हैं, अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक अम्ल में कौन सा कैटलिस्ट होना चाहिए दोस्तों, तो याद होना चाहिए आप सभी को कैटलिस्ट का नाम क्या है, तो वह है, क्या हो जाएगा, हाँ जी कार्बन डाइऑक्साइड, हाँ जी कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर हम बात करें रिएक्शन करवाते हैं, है ना, रिएक्शन करवाते हैं सी ओ टू से, तो हमको तो यहाँ पे क्या चाहिए, सी एच थ्री तो पहले से है, है ना, फिर एक और कार्बन की आवश्यकता है, दो गो ऑक्सीजन की आवश्यकता है, और यहाँ पर से एच हो जाएगा, हो गया, हो गया, है ना।
तो E is the correct answer, C O two is the correct answer, ठीक है। और फिर इसके बाद क्या बन जाएगा, एच टू ओ भी मिल जाएगा। इसके बाद देखो यहाँ से एक, एक एच उठाएगा ना, यहाँ से फिर एच टू को भी लेकर के चलेंगे ना, एच टू और एक्स्ट्रा में लेकर के चलेंगे, तो यहाँ से ये एच और एक इसका ये ले लेगा और ये इसके साथ जुड़ जाएगा, तो कहानी खत्म, है ना। तो कौन कौन सा ज़रूरत पड़ेगा, तो सी ओ टू ज़रूरत पड़ेगा और हाइड्रोजन ज़रूरत पड़ेगा। तो यहाँ पे C O two is the correct answer हो जाएगा। जब भी आपको अल्कोहल से कार्बोक्सिलिक अम्ल में करे तो क्या क्या ज़रूरत पड़ेगा, सी ओ टू और एच टू, इन दोनों की आवश्यकता पड़ेगी। अल्कोहल में जोड़ेंगे अपने आप सॉल्यूशन निकल जाएगा। कैटलिस्ट कौन सा होगा, कैटलिस्ट कौन सा होगा, तो कैटलिस्ट आपका होगा लिथियम आयोडाइड, लिथियम आयोडाइड होगा, लिथियम आयोडाइड होगा जब अल्कोहल, अल्कोहल को हम लोग किस में कन्वर्ट करेंगे, कार्बोक्सिलिक अम्ल में, तब, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों आज की क्लास आप सभी को अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। डेली आप सभी को आठ बजे यहाँ पे प्रेजेंट रहना है, सुबह के डेली आठ बजे आप सभी को क्लासेस मिल जाएगी, ठीक है। और आप सभी के लिए और एक्स्ट्रा टाइम में देने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि bihar polytechnic का बिहार में नाम हो और जल्दी जल्दी काम हो। तो मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।